Hello everyone, welcome to royal study. Friends, आज के इस वीडियो में हम MP GK के बारे में बात करने वाले हैं। यहाँ पर हम MP GK बा-, के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। स्पेशल सीरीज़ है MP GK की। जी हाँ, यहाँ पे आपके MP POLICE और एसआई 2019 की एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ये वीडियो होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे हम MP GK के वही क्वेश्चन इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं जो पिछले 4 से 5 सालों में, जी हाँ, पिछले 4 से 5 सालों में बहुत बार रिपीट किए जा चुके हैं VYAPAM के द्वारा। तो वही क्वेश्चन हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं जो सबसे ज़्यादा रिपीट हुए हैं। जी आप ध्यान दीजिए, सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन रिपीट हुए हैं वही हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो आपके लिए बहुत ही आईएमपी होगा, क्योंकि यहाँ पे आपको वैसे ही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो बार-बार रिपीट होते हैं। और आगामी एग्जाम में जो कोई से भी एग्जाम आप दे रहे हैं VYAPAM की, उसमें बिल्कुल आपके आने की हम 100% संभावना है कि यहाँ से क्वेश्चन बिल्कुल आपके एग्जाम में देखने को आपको बिल्कुल मिलेंगे। और एक दो क्वेश्चन भी नहीं, बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। इसलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना होगा। एंड वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, क्योंकि अगर लाइक करेंगे तो हमें सपोर्ट मिलेगा, मोटिवेशन मिलेगा, हम अच्छे से अच्छे वीडियो आपके लिए बना के लाने की कोशिश करेंगे। जी आपको एक इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ फ्रेंड्स, यदि आप MP POLICE एसआई और कांस्टेबल 2019 की दोनों की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे सब इंस्पेक्टर, सब इंस्पेक्टर और कांस्टेबल दोनों की तैयारी कर रहे हैं, तो यहाँ पे देखिए परीक्षा ऐप जो है इसको इंस्टॉल करना है आपको। गूगल प्ले स्टोर पे जाके डाउनलोड कर लीजिए, या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी लिंक दे दी गई है, वहाँ पे जाके आपको इसको डाउनलोड कर लीजिए और इंस्टॉल कर लीजिए। क्योंकि यहाँ पे आपको मिल रहा है सब इंस्पेक्टर, जी हाँ, सब इंस्पेक्टर और कांस्टेबल दोनों के एग्जाम के लिए आपको टेस्ट सीरीज़ मिल जाएगी। टेस्ट सीरीज़ यहाँ पे आपको मिल जाएगी, बहुत अच्छी टेस्ट सीरीज़ यहाँ पे प्रोवाइड की जा रही है। यदि आप ये कूपन कोड, अगर आप हमारे ये कूपन कोड यूज करते हैं R O Y J G O V four zero, तो आपको पूरा 40% का यहाँ पर अभी डिस्काउंट मिल रहा है। तो जल्दी से जाइए और इसको, अ, डाउनलोड कर लीजिए और इस, अ, जो कि कूपन कोड को यूज कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे अभी 40% का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं आज के क्वेश्चन की ओर, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। जी हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, ग्वालियर के किले का निर्माण किसने करवाया था? जी ग्वालियर का किले का जो निर्माण करवाया था वो किसने करवाया था? तो सूरज सेन के द्वारा जो कि ग्वालियर के किले का निर्माण करवाया गया था। यहाँ पे आप सभी को ये क्वेश्चन पता ही होगा, क्योंकि बार बार रिपीट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ब्रेडरी नामक जाति का बारहसिंगा केवल एक ही राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है, वो कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है। ओके, तो यहाँ पे आपको ये याद रखना है, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे? मंडला में स्थित है। ओके, मंडला में स्थित है कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान। यहाँ पे आपको इतना याद रखना है। और ये 1955 में स्थापित हुआ था। कब हुआ था? 1955 में स्थापित हुआ था। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। मध्य प्रदेश के भिलाऊ वन उपज कहाँ से एकत्रित की जाती है? तो मध्य प्रदेश में जो भिलाऊ उपज वन जो उपज वन उपज कहाँ से एकत्रित की जाती है? ये की जाती है आपकी छिंदवाड़ा से। कहाँ से? छिंदवाड़ा से। छिंदवाड़ा बिल्कुल आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, चंद्रगुप्त द्वितीय की राजधानी कहाँ पर थी? चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त द्वितीय की जो राजधानी थी कहाँ पर थी? तो उज्जैनी में थी। कहाँ थी? उज्जैन में। जी, पहले इसको उज्जैनी बोला जाता है, तो उज्जैनी में इसकी रा, इनकी राजधानी थी चंद्रगुप्त द्वितीय की। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान पूर्व में शहडोल जिले में आता था, अब किस जिले में आता है? अब उमरिया जिले में आता है। किसमें? उमरिया जिले में आता है, पहले शहडोल जिले में आता था। तो यहाँ पे बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है आपको, यही याद रखना है उमरिया। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, मध्य प्रदेश में संजीवनी संस्था कहाँ स्थित है? तो संजीवनी संस्था जो है भोपाल में स्थित है मध्य प्रदेश के। तो यहाँ पे आपको ये याद रखना है कहाँ स्थित है? भोपाल में स्थित है संजीवनी संस्था। जी नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस जनजाति का मूल निवास कोटा राजस्थान व गुना जो कि मध्य प्रदेश तक क्षेत्र में है? तो ये जो सहरिया आपका राइट आंसर रहेगा। सहरिया जो जनजाति है कोटा जो कि राजस्थान से गुना मध्य प्रदेश तक फैली हुई है। तो यहाँ पर राजस्थान में बहुत ज़्यादा मात्रा में देखने को मिलते हैं सहरिया जो जनजाति है ये। तो मुख्य जनजाति जो पाई जाती है राजस्थान में सहरिया ही पाई जाती है और मध्य प्रदेश के गुना क्षेत्र में भी ये पाई जाती है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, मध्य प्रदेश में कपड़ों का शहर कहा जाता है। आप सभी को पता है इंदौर को कपड़ों का शहर बोला जाता है। तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, कौन सा नगर ताम्रपाषाण युगीन जो कि मालवा संस्कृति का प्रमुख केंद्र था? तो कौन सा नगर था वो जो ताम्रपाषाण जो कि युगीन मालवा संस्कृति का केंद्र था? तो वो था आपका नवदा नवदा टोली जो कि इंदौर के अंतर्गत आता है। नवदा टोली, यहाँ पर आपको ये याद रखना है, नवदा टोली जो इंदौर के अंतर्गत आता है, ताम्रपाषाण युगीन कालीन जो कि जो कि मालवा की संस्कृति का प्रमुख केंद्र था। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। राज्य में ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में सर्वाधिक बजट किस क्षेत्र में दिया गया था? सामाजिक सेवाओं के अंतर्गत दिया गया था, सोशल जो कि सर्विस के अंतर्गत ये जो बजट पेश किया गया था, सबसे अधिक जो कि सर्वाधिक बजट पेश किया गया था। नेक्स्ट, 1956 ईस्वी में मध्य प्रदेश का कौन सा क्षेत्र महाराष्ट्र में मिला दिया गया? तो महाराष्ट्र में जो मिलाया था वो विदर्भ जो क्षेत्र था मध्य प्रदेश का वो मिलाया गया था 1956 में। तो सन आपको यहाँ पे याद रखना है, बहुत बार सन भी पूछा गया है कि विदर्भ क्षेत्र को मध्य प्रदेश का जो विदर्भ क्षेत्र है महाराष्ट्र में किस सन में मिलाया गया? तो यहाँ छप्पन आपका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा उन्नीस सौ छप्पन। और किस राज्य में मिलाया गया तो हाँ किस राज्य में मिलाया गया तो महाराष्ट्र आपका राइट आंसर यहाँ से आएगा। कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं होना है, घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछेगा व्यापम क्योंकि उसकी आदत है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में अठारह सत्तावन की क्रांति का विद्रोह सर्वप्रथम कहाँ हुआ था? तो अठारह सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था क्रांति का मध्य प्रदेश में वो सर्वप्रथम हुआ था आपके बानमूर और सागर में। बानपुर और सागर में ये जो कि अठारह सत्तावन की क्रांति का प्रथम विद्रोह हुआ था। तो बिल्कुल आपको यहाँ पे ये याद रखना है। नेक्स्ट, धार के दुर्ग का पुनर्निर्माण किस मुस्लिम शासक ने करवाया था? तो धार के जो दुर्ग था उसका पुनर्निर्माण जो करवाया था मोहम्मद तुगलक ने करवाया था। मोहम्मद तुगलक ने ये उनका उसका पुनर्निर्माण करवाया था धार के दुर्ग का। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
मध्य भारत के जो कि पठार का प्रमुख चीनी कारखाना डबरा किस जिले में है? तो डबरा जो कारखाना है ये ग्वालियर जिले के अंतर्गत आता है, जो मध्य भारत पठार के प्रमुख चीनी कारखाना डबरा जो कि इसको नाम से जाना जाता है, ये ग्वालियर के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पर आपको ग्वालियर याद रखना है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश का कौन सा संभाग क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा है? तो जो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा है वो आपका जबलपुर संभाग है। जी हाँ, जबलपुर संभाग जो है क्षेत्रफल के अंतर्गत सबसे बड़ा संभाग है। तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश राज्य में कितने प्रतिशत सिंचाई तालाबों द्वारा होती है? तो तेईस परसेंट जो कि सिंचाई होती है वो तालाबों द्वारा होती है एमपी में। ओके, कितने? तेईस परसेंट। नेक्स्ट, झाबुआ में महंगाई विरोधी आंदोलन कब चलाया गया था? तो ये चलाया गया था 1935 में चलाया गया था। झाबुआ में महंगाई विरोधी जो आंदोलन चलाया गया था 1935 में चलाया गया था, 1935। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कपिल धारा व दुग्ध धारा जलप्रपात जो कि किस जिले में है? तो ये जो जिले में आपका शहडोल जिले के अंतर्गत आते हैं। कपिल धारा और दुग्ध जो कि कपिल धारा और दुग्ध धारा जो जलप्रपात है आपका वो शहडोल जिले के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ पर आपका शहडोल बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्न में से ग्रेफाइट का उत्पादन मध्य प्रदेश के किस जिले से होता है? तो किस जिले में होता है? तो यहाँ पे होता है बैतूल में होता है ग्रेफाइट। आप सभी को पता है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा मात्रा में पूछा गया है। पिछले पाँच सालों में कम से नहीं कम पाँच छः बार मतलब एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगर हम शिफ्ट की बात ना करें तो एग्जाम की बात डायरेक्टली करें तो, तो बैतूल इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश राज्य का सबसे पुराना चिकित्सा महाविद्यालय कहाँ पर स्थित है? तो ये जो है गजराजे जो चिकित्सा महाविद्यालय ग्वालियर है, ये सबसे पुराना चिकित्सा विद्या महाविद्यालय है जो कि मध्य प्रदेश का। तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जी, मध्य प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक वन पाए जाते हैं? तो ये मंडला जो जिला है मध्य प्रदेश का, इसमें सर्वाधिक वन पाए जाते हैं। कहाँ पर? मंडले जिले में पाए जाते हैं सबसे अधिक वन मध्य प्रदेश के। तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है मंडला जिला। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में प्रथम ग्राम न्यायालय कहाँ पर जो कि प्रारंभ किया गया? तो जातला जो नीमच है यहाँ पे प्रथम ग्राम न्यायालय जो कि प्रारंभ किया गया था, यहाँ से स्टार्ट किया गया था ग्राम न्यायालय को। फर्स्ट ग्राम न्यायालय हुआ था ये यहीं पे हुआ था जातला गांव नीमच। तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है जातला जो कि पूछा जाता है। नेक्स्ट, 1923 में कहाँ से झंडा सत्याग्रह का शुभारंभ हुआ था? तो जबलपुर से हुआ था। कहाँ से हुआ था? जबलपुर से हुआ था सत्या जो कि झंडा सत्याग्रह का शुभारंभ कब हुआ था? 1923 में। सन भी पूछे जाते हैं। आगे बढ़ते हैं। मध्य प्रदेश का एकमात्र शहर जहां पर आईआईटी और आईआईएम दोनों विश्वविद्यालय खोले गए हैं। तो इंदौर जो है यहाँ पे आईआईटी और आईआईएम दोनों जो कि खोले गए, तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है आईआईटी और आईआईएम दोनों खोले गए। आईआईटी और आई सॉरी आईआईटी और आईआईएम दोनों जो विद्यालय महाविद्यालय कहाँ खोले गए? इंदौर में खोले गए। तो एकमात्र ऐसा शहर है इंदौर जहाँ दोनों हैं।
नेक्स्ट, मध्य भारत पर हूणों ने किस शताब्दी में आक्रमण किया था? तो छठवीं शताब्दी में जो कि आक्रमण किया था उन्होंने मध्य मध्य भारत में जो उन्होंने आक्रमण किया था छठवीं शताब्दी में किया था। मध्य प्रदेश में पगलिया किस अंचल की लोक का जो कि चित्रकला है? तो लोक चित्रकला जो पगलिया है ये मध्य प्रदेश किस किस अंचल की है? तो ये मालवा अंचल की है, मालवा अंचल की है पगलिया, आपको पता ही होगा पगलिया। तो यहाँ पे ये जो लोक कला चित्रकला जो है ये मालवा अंचल की है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश उत्सव कहाँ होता है? तो ये दिल्ली में होता है। कहाँ होता है? मध्य प्रदेश उत्सव दिल्ली में होता है। तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है, दिल्ली में होता है मध्य प्रदेश उत्सव। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के सांची के में किस समुदाय का प्रसिद्ध पर्यटन है? तो बुद्ध जो कि बुद्ध जो लोग हैं उनका जो कि ये पर्यटन स्थल है। तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है, बुद्ध से रिलेटेड है सांची। पादप एवं जीवाश्म के लिए कौन सा राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है? तो जो फासिल राष्ट्रीय उद्यान है जो कि आपका डिंडोरी के अंतर्गत आता है, ये जो राष्ट्रीय उद्यान है पादप एवं जीवाश्म के लिए जो कि प्रसिद्ध है। तो यहाँ पर आपका फासिल राष्ट्रीय उद्यान राइट आंसर रहेगा। मध्य प्रदेश में एस्बेस्टस किस जिले में पाया जाता है? एस्बेस्टस जो पाया जाता है मध्य प्रदेश के झाबुआ जिले में पाया जाता है, झाबुआ जिले में पाया जाता है एस्बेस्टस। तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है, एस्बेस्टस जो कि झाबुआ जिले में मिलता है मध्य प्रदेश में। किस वर्ष मध्य प्रदेश राज्य का विभाजन हुआ था? तो ये 2000 में हुआ था, 1 नवंबर 2000 को हुआ था मध्य प्रदेश का विभाजन। कब हुआ था? 1 नवंबर 2000 को हुआ था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, खपड़ी पानी पहाड़ से कौन सा अयस्क निकाला जाता है? तो बॉक्साइट निकलता है, और बॉक्साइट प्रचुर मात्रा में कहाँ पर पाया जाता है? मलाजखंड बालाघाट में पाया जाता है। कहाँ? बॉक्साइट जो कि मलाज मलाजखंड बालाघाट में मिलता है। तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है, बाला जो कि बालाघाट के अंतर्गत। बहुत बार एग्जाम में मलाजखंड नहीं दे रखता है, बालाघाट ओनली दिया रहता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश राज्य से होकर कितने राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरते हैं? तो अठारह जो राष्ट्रीय राजमार्ग है ये मध्य प्रदेश से होकर गुजरते हैं। कितने? अठारह। मालवा के पठार में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो जाना पाऊ जो पहाड़ी जो पहाड़ी है सबसे ऊंची चोटी है मालवा के पठार की। तो यहाँ पे देखिए आप कंफ्यूज ना होइए इसमें बिल्कुल भी, ये बिल्कुल आपका सही क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है। बट कभी कभी क्योंकि सिगार भी आप याद रखिए, यदि आपको ये क्वेश्चन में ना मिले तो बिल्कुल आप सिगार याद रखिए। क्या याद रखिए? देखिए मैं लिख के बता रहा हूँ आपको जी, ये सिगार जो चोटी है ये मालवा की सबसे चोट ऊंची चोटी इसको भी बोला जाता है। तो यहाँ पे अगर जाना पाओ अगर आपको ऑप्शन में ना मिले तो बिल्कुल आपका ये सिगार जो है बिल्कुल आपका राइट आंसर रहेगा, ये ऑप्शन में बिल्कुल आपको दिए रखा होगा। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। कौन सी रानी रामगढ़ की झांसी की रानी के नाम से प्रसिद्ध है? तो जो रानी दुर्गावती है, ये रानी जो कि रामगढ़ की झांसी की रानी के नाम से प्रसिद्ध है, कौन? रानी दुर्गावती। इनके बारे में तो आपने सुना ही होगा। नेक्स्ट, विश्वविख्यात खजुराहो मंदिर का निर्माण चंदेल राजाओं ने कब करवाया था? तो 950 से 1050 के मध्य में करवाया था। और जो खजुराहो के मंदिर का निर्माण करवाया था वो चंदेल राजाओं ने करवाया था 1950 से 1050 के मध्य में।
मध्य प्रदेश में कोरडम निम्न में से किस जिले में है? तो कोरडम जो सीधी जिले में पाया जाता है। कहाँ पर? सीधी जिले में पाया जाता है कोरडम मध्य प्रदेश में। आगे बढ़ते हैं। नचना कुठार का अभिलेख किस शासक से संबंधित है? ये व्याघराज जो शासक था इससे संबंधित है नचना कुठार का जो कि अभिलेख। आगे बढ़ते हैं। किस नदी को चर्मवती नाम से भी जाना जाता है? तो चंबल नदी को जो कि चर्मवती के नाम से जाना जाता है। तो चंबल नदी कहाँ से निकलती है? जानापाव पहाड़ी महू से निकलती है। ओके, याद रखना है आपको ये क्वेश्चन। धान अनुसंधान केंद्र मध्य प्रदेश राज्य में कहाँ स्थापित है? तो बड़वानी जो है इसमें स्थित है ये धान अनुसंधान केंद्र। कहाँ स्थित है? बड़वानी में। बड़वानी जो कि आपका याद रखना है ये। ओके, बड़वानी पूर्वी निमाड़ पश्चिमी निमाड़ के अंतर्गत ये आती है बड़वानी, तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट, खनिज के उत्पादन में मध्य प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? सातवां स्थान है खनिज के उत्पादन में मध्य प्रदेश का। मध्य प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक गेहूं का उत्पादन होता है? तो सर्वाधिक जो गेहूं उत्पादित होते हैं वो होशंगाबाद जिले में होते हैं। कहाँ होते हैं? होशंगाबाद जिले में होते हैं सर्वाधिक गेहूं का उत्पादन होता है। मध्य प्रदेश में कहाँ पर न्यूनतम तापमान रहता है? तो पंचमढ़ी एक ऐसा स्थान है जहाँ पर सबसे न्यूनतम या सबसे कम तापमान रहता है। मध्य प्रदेश में पगलिया किस अंचल की लोक जो कि चित्रकला है? तो यहाँ पे क्वेश्चन रिपीट हो चुका है क्योंकि आपके एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, इसलिए रिपीट हो चुका है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश की सबसे कम सीमा रेखा किस राज्य से लगती है? तो ये आपकी लगती है गुजरात से। जी हाँ, सबसे कम जो सीमा रेखा लगती है मध्य प्रदेश की वो गुजरात से लगती है। ओके, तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है, गुजरात से सबसे कम जो कि सीमा रेखा लगती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की किस शहर से में देश की एकमात्र अफीम फैक्ट्री है? तो देश की एकमात्र अफीम फैक्ट्री किस शहर में? तो नीमच में हो आपकी अफीम फैक्ट्री कहाँ? नीमच में है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक तालाबों वाली सिंचाई जो कौन सा जिला है? तो बालाघाट जो है ये इस जिले में सर्वाधिक तालाबों से सिंचाई की जाती है। तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है। ओके, बालाघाट छिंदवाड़ा के अंतर्गत आता है। छिंदवाड़ा भी कभी कभी ऑप्शन में दिया हुआ होता है, इसलिए यहाँ पे आपको ये याद रखना है बालाघाट छिंदवाड़ा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, गुजरात के सरदार सरोवर बांध में मध्य प्रदेश की कितनी प्रतिशत साझेदारी है? सत्तावन जो प्रतिशत साझेदारी है गुजरात में जो सरदार सरोवर बांध है इसमें मध्य प्रदेश की सत्तावन प्रतिशत साझेदारी है, फिफ्टी सेवन परसेंट। नेक्स्ट, निम्न में से किस जनजाति का संबंध कत्था जो कि उद्योग से है? तो कत्था उद्योग जो है इसका खेरवार जो जनजाति है इससे संबंध है। ओके, जो कत्था जो उत्पादित करते हैं खेरवार जनजाति से इसका सीधा संबंध है, तो यहाँ पे आपको यह याद रखना है। चंदेरी क्यों प्रसिद्ध है? चंदेरी साड़ियों के लिए प्रसिद्ध है। क्यों? साड़ियों के लिए प्रसिद्ध है चंदेरी।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे कुछ क्वेश्चन लिए गए थे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही आईएमपी है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। आगे भी ऐसे वीडियो चाहते हो तो कमेंट करके बता दीजिए किस टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हैं, या फिर ये सीरीज कंटिन्यू रखवाना चाहते हो तो बिल्कुल आप बता दीजिए हमें कमेंट करके। हम जो एमपी से जो रिलेटेड क्वेश्चन है वो लेके आएंगे, जो बार बार बहुत बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, वही सीरीज हम कंटिन्यू अगर रखेंगे। अगर आप इस पर अच्छा रिस्पॉन्स देंगे, कमेंट करके बताएंगे। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि यहाँ पे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आपको मिल जाए। ओके, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।